नमस्कार, मैं मीरा आप सभी का अपने YouTube channel प्रेरणादायक आध्यात्मिक कहानियों में स्वागत करती हूँ। आज मैं आपको राजा अकबर, बीरबल और रानी जोधाबाई की एक बहुत रोचक कहानी सुनाने जा रही हूँ। तो कहानी कुछ इस प्रकार से है कि राजा अकबर अपनी सबसे प्रिय पत्नी जोधाबाई के साथ अक्सर सुबह की सैर के लिए निकलते थे। एक सुबह वे सैर के लिए निकल ही रहे थे कि उन्होंने देखा राजभवन के द्वार पर बीरबल भी खड़े थे। राजा को बीरबल से बड़ा स्नेह था, तो उन्होंने सोचा कि अगर बीरबल भी साथ आ जाएं तो सुबह की सैर का मजा दुगना हो जाएगा। तो उन्होंने बीरबल से आग्रह किया। बीरबल तो साथ हो चले। सैर करते करते वे शाही बगीचे में पहुंचे। वहां महारानी जोधाबाई सबसे आगे, बीच में बीरबल और सबसे पीछे महाराज अकबर चल रहे थे। महाराज अकबर अक्सर बीरबल से हंसी मजाक किया करते थे, तो उस समय भी उन्हें एक मजाक सूझा और उन्होंने बीरबल की कमर में चिकोटी काट दी। बीरबल को महाराज का यह रवैया बिल्कुल पसंद नहीं आया। बीरबल भी बड़े हाजिर जवाब थे, तो उन्होंने आगे चल रही महारानी की कमर में चिकोटी काट दी। महारानी को तो इस बात पर बड़ा गुस्सा आया। उन्होंने तो पलटकर बीरबल के मुंह पर एक जोरदार तमाचा जड़ दिया। बीरबल ने भी आओ देखा न ताओ और पलटकर महाराज अकबर के मुंह पर एक झन्नाटेदार तमाचा जड़ दिया। महाराज अकबर की तो बत्तीसी हिल गई। तमाचा बड़ा जोर का पड़ा था, तो महाराज तो गुस्से से तिल मिला उठे। उन्होंने बीरबल से कहा, तुम्हारी इतनी हिमाकत कि तुमने मुझे थप्पड़ मारा। तो इस पर बीरबल ने कहा कि महाराज, आपने जो संदेश भेजा था यह उसी का प्रत्युत्तर आया है। हमारे प्रत्येक कर्म की प्रतिध्वनि उत्पन्न होती है और कई कई गुना बढ़कर वापस लौटती है। एक छोटी सी चिकोटी झन्नाटेदार थप्पड़ बनकर वापस लौटती है। कई बार समय का अंतराल पड़ जाता है तो हम कर्म फल का कर्म से संबंध स्थापित नहीं कर पाते, परंतु इतना तो निश्चित है कि संबंध होता है। जब भी गड्ढे में गिरें तो इतना निश्चित समझना कि गड्ढा हम ही ने खोदा होगा, बहुत पहले खोदा होगा, आज याद नहीं है, भूल गए हैं, परंतु खोदा अवश्य होगा। हमारी सभी परिस्थितियां हमारे कर्म फल का जोड़ मात्र हैं। आज के लिए बस इतना ही। अगर आपको मेरी कहानियां पसंद आ रही हों तो प्लीज सब्सक्राइब my channel, और अगर कोई सजेशंस हो तो प्लीज कमेंट बॉक्स में जरूर लिखिएगा। धन्यवाद।